3.2.2 उश्मा के प्रभाव हम दैनिक जीवन में उश्मी उर्जा के संचरन को देख नहीं सकते किन्तु उश्मा के प्रभावों को अवश्य अनुभव कर सकते हैं उश्मा देने पर वस्तु का ताप बढ़ता है जितनी अधिक उश्मा वस्तु प्राप्त करेगा उतना उसका ताप बढ़ता जाएगा और पदार्थ में प्रसार होगा पदार्थ की अवस्था में भी परिवर्तन संभव है पहला ताप में व्रिद्धी क्या आपने कभी सोचा है कि धूप में पड़ी लोहे की बेंच लकडी की बेंच से अधिक गर्म क्यूं हो जाती है नदी किनारे की रेत दिन के समय गर्म लगती है जबकि नदी का पानी गर्म नहीं लगता किसी वस्तू को गर्म करने पर वह उश्मा अवशोशित करती है तथा उसका ताप बढ़ता है ठंडे होने की प्रक्रिया में वस्तू में से उश्मा बाहर निकलती है तथा ताप घडता है भिन भिन पदार्थों वाली समान द्रवेमान वाली वस्तों को समान ताप तक गरम करने के लिए भिन भिन मात्रा में उश्मा देनी पड़ती है वस्तो द्वारा ली गई और दी गई उश्मा क्यू निम्न बातों पर निर्भर करती है पहला वस्तु के द्रवेमान M पर क्योंकि Q समानुपाती M पहला समी करण दूसरा वस्तु के ताप में हुए परिवर्तन डेल T पर क्योंकि Q समानुपाती डेल T दूसरा समी करण तीसरा वस्तु के पदार्थ की प्रकृती पर अर्थात Q समानुपाती M गुनित डेल टी या Q बराबर M गुनित S गुनित डेल टी जहां S एक समानुपाती नेतांग है जिसका मान वस्तू की प्रकृती पर निर्भर करता है इसे वस्तू के पदार्थ की विशिष्ट उश्मा अत्वा विशिष्ट उश्मा धारिता इस्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कहते हैं समी करन तीन से S बराबर Q बते M गुनित डेल टी विशिष्ट उश्मा का ऐसाई मात्रक जूल प्रती किलोग्राम डिग्री सेलसियस होता है यदि M बराबर एक, डेल्टी बराबर एक हो तो Q बराबर S अर्थात पदार्थ के विशिष्ट उश्मा धारिता उश्मा की वह मात्रा है जो उस पदार्थ के एकांग ड्रवयमान में एकांग ताप की विद्धी कर सके जिन पदार्थों के विशिष्ट उश्मा अधिक होती है वे देर से गर्म होते हैं और देर से ठंडे होते हैं इसी प्रकार कम उश्मा धारिता वाले पदार्थ जल्द ही गर्म वर ठंडे हो जाते हैं सोचिए यदि सभी पदार्थों की विशिष्ट उश्मा धारिता समान होती तो क्या होता? चर्चा करें पानी की विशिष्ट उश्मा की तुलना अन्य पदार्थों की विशिष्ट उश्मा से करे अध्याय तीन प्रश्न यदि 25 ग्राम कौपर का तापमान 25 डिग्री सेल्सियस से 75 डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए 487.5 जूल उश्मा देनी पड़ती है तो कौपर की जूल प्रथी कर्राम डिग्री सेल्सियस में व्यक्त विशिष्ट उश्मा क्या होगी हल हम देख सकते हैं कि प्रश्न में हमें उश्मा का मान कितना दिया हुआ है उश्मा क्यू बराबर हमारे पास है 487 उश्मा क्यू बराबर हमारे पास है 487.5 जूल द्रव्यमाल M बराबर 25 ग्राम विशिष्ट उश्मा S जो है वो हमें ग्याद करनी है S बराबर ग्याद करना है और ताप में परिवर्तन डेल्टा टी ये कितना होगा प्रश्ट में कहा गया है कि 25 डिग्री से 75 डिग्री सेल्सियस ताप मान बढ़ा याने कि 75 डिग्री सेल्सियस रेड 25 डिग्री सेल्सियस तो ताप मान में परिवर्तन हुआ 50 डिग्री सेल्सियस का अब चुकि हम जानते हैं कि उश्मा क्यों बराबर होता है द्रव्यमान गोनित विशिष्ट उश्मा गोनित तापमान में परिवर्तन याने की डेल्टा टी तो अब हमारे पास जो मान है उसे हम इस समी करण में रख सकते हैं तो देखते हैं उश्मा का मान सबसे पहले देखिए 4,487,5 बराबर द्रव्यमान जो है वो है 25 ग्राउं विशिष्ट उश्मा हमें ग्याद करनी है और तापमान में परिवर्तन याने 50 चलिए आगे हल करते ह चलिए आगे हल करते हैं चलिए आगे देखते हैं तो हमने या देखा कि मान रखने पर हमें प्राप्त हुआ था 487,5 बराबर द्रव्यमान 25 गुनित S गुनित ताप में परिवर्तन मिला था 50 डीरी सेल्सियस का और चूंकि हमें विशिष्ट उश्मा का मान ग्याद करना है इसलिए हम इसे लिख सकते हैं S बराबर 487,5 पूरे के बटे 25 गुनित 50 तो S का मान हमें यहां से प्राप्त होग 0.39 जूल प्रती ग्राम डिग्री सेल्सियस इस प्रकार यह प्रश्न हल हुआ उश्मा धारिता हीट कैपिसिटी उश्मा की वह मात्रा जो वस्तु के संपूर्ण दरव्यमान का ताप 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक है उश्मा धारिता कहलाती है यदि वस्तु का दरव्यमान M तथा विशिष्ट उश्मा S है तब उश्मा धारिता बराबर दरव्यमान गुनित विशिष्ट उश्मा बराबर M गुनित S उश्मा धारिता की इकाई जूल प्रती डिग्री सेल्सियस होती है मिश्रन का साम्यताब आपने दो बाल्टियों में नहाने के लिए पानी ले रखा है जिसमें से एक बाल्टी का पानी गर्म है वह दूसरे का ठंडा दोनों पानी का ताप मान क्रम शह 80 डिग्री सेल्सियस वह 20 डिग्री सेल्सियस है अब आप एक तीसरी बाल्टी में एक लिटर गर्म पानी और एक लिटर ठंडा पानी मिलाते हैं पानी के इस मिश्रंड का ताप क्या होगा? यहाँ पर दोनों इस्थितियों में पानी की विशिष्ट उश्मा एक ही मानते हैं अर्थात S1 बराबर S2 बराबर S यदि मिश्रंड का ताप T मान लिया जाए तो गर्म वस्तु द्वारा दी गई उश्मा बराबर M1 गुणित S1 गुणित ताप में कमी जहां गर्म पानी का द्रविमान M1 है और T1 उसका प्रारंभिक ताप है बराबर M1 गुणित S1 कोष्टक में T1 रेंट T ठंडी वस्तु द्वारा दी गई उश्मा बराबर M2 गुणित S2 गुणित ताप में व्रिद्धी जहां ठंडे पानी का द्रविमान M2 है और T2 उसका प्रारंभिक ताप है बराबर M2 गुणित S2 कोष्टक में T-T2 उर्जा सनक्षन के निमानुसार मिश्रन विधी से ली गई उश्मा बराबर दी गई उश्मा M1 गुणित S1 गुणित कोष्टक में T1-T बराबर M2 गुणित S2 गुणित कोष्टक में T-T2 चुकि S1 बराबर S2 बराबर S है इसलिए M1 गुणित S गुणित कोष्टक में T1-T बराबर होगा M2 गुणित S गुणित कोष्टक में T-T2 के अर्थात साम्यताप T बराबर M1 गुणित T1 धन M2 गुणित T2 पूरे के बटे M1 धन M2 M1 T1 M2 T2 का मान रखने पर 1 गुणित 80 धन 1 गुणित 20 पूरे के बटे 1 धन 1 बराबर 80 धन 20 पूरे के बटे 2 बराबर 100 बटे 2 याने की 50 डिगरी सेल्सियस अता पानी के मिश्रण का तापमान 50 डिगरी सेल्सियस होगा चर्चा करें उप्रोक्त समीकरण में T1 रिंट T तथा T-T2 क्यों लिखा गया?